So hey guys, स्वागत है आपका आप ही के यूट्यूब चैनल Mr. Dkay में। एंड आज हम जिस शेयर के बारे में बात करने जा रहे हैं वो है sumedha fiscal services Ltd। Sumedha आप देखोगे एक banking and finance sector company है। ये स्टॉक आपको नॉन स्टॉप रिटर्न निकाल कर दे रहा है, लेकिन स्टॉक के पीछे का रीजन क्या है, भागने के पीछे का, वो मैंने हमारी प्रीवियस वीडियो में तीन चार वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाया है और तीनों चारों वीडियो मैंने आपको क्लियर बता दिया कि स्टॉक के अंदर आखिरकार जो तेजी बनी हुई है ये क्यों बनी हुई है। उसके साथ साथ आप देखोगे आज के दिन भी बड़ा ऑपरेटर गेम देखने को मिला है, बिग बल्क डील देखने को मिली है, वहां पर बाय सेलिंग होती हुई नजर आई है। तो ऑपरेटर जो है इसके अंदर बाय सेलिंग करना स्टार्ट कर चुके हैं। वहीं आप देखोगे दो ऑपरेटर है जो नीचे के लेवल से 95 के भाव पर अपना जो, अ, इक्यानवे हज़ार के आसपास जो क्वांटिटी है होल्ड करके बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे आज के दिन जो वॉल्यूम लगी है टू लाख प्लस, जी हाँ two lakh seventy four thousand के आसपास जो है ना आज के दिन वॉल्यूम लगते नजर आई है। और वहीं आप देखोगे स्टॉक अपने बावन वीक हाई जो नाइन्टी वन नाइन्टी फोर है वहाँ से लगभग 27% बिग फॉल पर है। तो यहाँ पर आप देखोगे क्या स्टॉक अपने बावन वीक हाई को ब्रेक करने का या फिर नहीं। देखो भाई स्टॉक के अंदर पहले तो आप देखो तेजी यूट्यूब के ऊपर एड रन हो रही है, आपने देखा होगा दो एड रन की जा रही है और नॉन स्टॉप जो ना स्टॉक के अंदर तेजी बनी हुई है। तो ऐसे में आप लोगों को मैंने क्या बोला कि स्टॉक के अंदर जितना प्रॉफिट होना था हो चुका है, जितना प्रॉफिट आपको लेना था ले लीजिए। अगर आप यहाँ से, जी हाँ 140 के बाद अगर आप लोग इसके अंदर बैठे रहोगे तो यहाँ से खतरों के जो संकेत है वो बढ़ रहे हैं। क्यों बढ़ रहे हैं चलिए वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके साथ साथ अगर एक दिन में ऑपरेटर्स ने अपना माल निकाल दिया उसी दिन आप देखोगे स्टॉक के अंदर एलसी लगती हुई नजर आने वाला है। तो ये वॉल्यूम जो लगने लग रही है नीचे के लेवल पर, ये ऐसे नहीं लग रही है, अपना जो माल है वो पर डे हमें जो ना बाय सेलिंग करते हुए नजर आए। यहाँ पर आप देखोगे वॉल्यूम लगी तो स्टॉक के अंदर ये पंप आया, ऊपर में 194 के लेवल टच किए, यहाँ पर फिर से जो वॉल्यूम लगने लग रही है जिसकी वजह से स्टॉक के अंदर ये लगभग 95 से स्टॉक के अंदर नॉन स्टॉप तेजी बनी हुई है। तो 95 से आप देखोगे स्टॉक पहुंच चुका है एक सौ इकतालीस रुपये, यानी स्टॉक ने लगभग आप देखोगे 46 रुपये की जो है ना बढ़त दिखाई है, 46 रुपये जो है ना स्टॉक ऊपर में भागा है। तो ऐसे में स्टॉक के अंदर बने रहना हाल फिलहाल बहुत खतरा साबित हो सकता है। स्टॉक ने लगभग 50% के रिटर्न निकाल कर दे दिए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई दो ऑपरेटर है। अगर बात करें इसके आरएसआई की तो 65 और एमएफआई आपको 93 पर देखने को मिल रही है। आरएसआई मिड रेंज में है, एमएफआई ओवरबॉट में है। तो यहाँ पर आप देखोगे लगभग एक मंथ में स्टॉक ने 3% के, 3 मंथ में 15% के, 6 मंथ में 73 और एक साल में 437% के रिटर्न भी निकाल कर दिए हैं। बट ये जो स्टॉक है ना ये कैसा है वो आपको समझ में आ चुका होगा। यहाँ पर खतरनाक ऑपरेटर गेम, तो यहाँ पर आप देखोगे भाई एक तारीख को बल्क डील देखने को मिली, उससे पहले आपको चौदह नवंबर को बल्क डील देखने को मिली और वहाँ पर जो शेयर है लगभग आप देखोगे मल्टीप्लायर शेयर वालों ने लगभग फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास जो क्वांटिटी वो होल्ड करके बैठे हुए हैं नाइन्टी फाइव के भाव पर। और वहीं आप देखोगे Goenka business and finance limited के द्वारा भी नाइन्टी फाइव के भाव पर फोर्टी सिक्स थाउजेंड के आसपास जो क्वांटिटी है वो होल्ड करके बैठे हुए हैं। तो यहाँ पर आप देखोगे भाई किस प्राइस से होल्ड करके बैठे हुए हैं और स्टॉक को कहाँ पर लेकर पहुँच चुके हैं। तो ऐसे में बिग ऑपरेटर गेम में फंसने से अच्छा है आप लोग जितना प्रॉफिट हुआ है यहाँ से लो और बाहर निकलो। यहाँ पर आप देखोगे कल के दिन अंशु मिश्रा के द्वारा लगभग आप देखो कितनी हैवी क्वांटिटी परचेजिंग की गई है, एक सौ तैंतीस के भाव पर चवालीस हज़ार सात सौ छिहत्तर क्वांटिटी जो है ना बाय की गई। और आज के दिन आप देखोगे ये जो माल है ये इन्होंने निकाल दिया और जो प्रॉफिट हुआ है ना उसी का आप देखोगे स्टॉक के अंदर फिर से इन्वेस्टमेंट किया है। लगभग आप देखोगे अट्ठारह हज़ार चार सौ क्वान्टिटी जो ना आज के दिन और उठा लिए नीचे एक सौ इकतालीस के भाव पर। तो आप देखोगे कल फिर से निकाल देगा। तो इसी प्रकार यानी मंडे को फिर से निकाल देगा। तो इसी प्रकार ये बाय सेलिंग हमें देखने को मिलती रहेगी। जिस दिन ये दो ऑपरेटर यहाँ पर अपना जो माल है वो सेल कर गए, स्टॉक उसी दिन धड़ाम से नीचे आएगा, एलसी के अंदर लॉक होते हुए नजर आएगा। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ जितना प्रॉफिट हुआ है अब लेकर बाहर निकल जाइए, ठीक है। हमारा जो ट्वेंटी परसेंट की स्ट्रेटेजी है वो स्टॉक के अंदर फॉलो हो चुकी है। आगे आपकी मर्जी है, आप जितना रिस्क लेना चाहो रिस्क ले सकते हो, लेकिन हाई लेवल पर स्टॉक पहुंच चुका है, कभी भी करेक्शन हो सकता है, अपने बाउंड्री खाए तक तो जाएगा नहीं, क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर जो स्टॉक को हाई लेवल से उठाकर अभी फंसे हुए हैं, तो वहाँ तक स्टॉक अगर जाएगा तो ये वहाँ से अपना जो माल है वो निकाल देंगे। तो इसीलिए स्टॉक को पहले ही ये गिरवा देंगे, तो कभी भी स्टॉक के अंदर करेक्शन हो सकता है। तो प्रॉफिट बुकिंग करना सबसे बेस्ट रहेगा। आगे आपकी मर्जी भी आप क्या करना चाहो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। And thank you for watching the video.